जय श्री राधा रानी सरकार की जय, श्री कृष्ण भगवान की जय, श्री राधा अष्टमी व्रत महोत्सव की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। श्री राधा अष्टमी के उपलक्ष्य में प्रतिदिन हम आपको श्री राधा रानी सरकार की परम सुंदर कथाओं को सुना रहे हैं। तो आज दूसरी कथा हम आपको सुनाने जा रहे हैं। ये uddhavsandesh की कथा है। जब उद्धव जी श्री राधा रानी सरकार और सब गोपियों को और ब्रजवासियों को ज्ञान का उपदेश देने जाते हैं, उस समय का बड़ा सुंदर वर्णन इस कथा में किया गया है। इस कथा में उद्धव और श्री राधा रानी के संवाद की कथा सुनाई गई है। इसे आप मन की भावना से सुनेंगे तो आपको बड़ा आनंद आएगा। uddhavsandesh की ये कथा है। हो सकता है ये कथा आपने पहले ना भी सुनी हो, अगर सुनी भी होगी तो श्री राधा रानी सरकार ने जो कुछ उद्धव जी से कहा है वो शब्द आपने नहीं सुने होंगे। तो इस कथा को आप श्रद्धा भावना से सुनेंगे तो आपको श्री राधा रानी सरकार की बड़ी ज़्यादा कृपा मिलेगी। ये कथा उन्हीं लोगों को आनंद देगी जो श्री राधा रानी सरकार की चरणों की भक्ति करना चाहते हैं, उनके चरणों में जिनका मन लगा हुआ है। तो कथा इस प्रकार से है। जब भगवान श्री कृष्ण जी मथुरा गए तब से श्री राधा रानी जी की विचित्र दशा थी। रात को नींद नहीं आती, दिन को शांति से बैठा नहीं जाता, कभी मन की वृत्तियां लय हो जाती हैं तो कभी वो मूर्छित हो जाती हैं। ठाकुर जी के विरह में श्री राधा रानी की ऐसी दशा है कि वो नाना प्रकार के प्रलाप करती रहती हैं, तो कभी सुरीली वीणा के तारों को छेड़कर श्री मुरली मनोहर श्याम सुंदर भगवान के गुणानुवादों का गायन करती हैं। एक एक पल बड़े दुख से किस प्रकार व्यतीत करती हैं और इतनी बेसुध रहती हैं कि रात बीत गई, दिन बीत गया, इन बातों का उन्हें पता तक नहीं चलता है। ठाकुर जी से प्रेम करना हो तो कोई श्री राधा रानी सरकार से सीखे। आंसुओं की धारा वो हर पल बहाती रहती हैं। समझाने से, सांत्वना देने से उनकी पीड़ा और बढ़ जाती है। सब गोपियां उन्हें तरह तरह से समझाने की कोशिश करती हैं, प्रयास करती हैं, लेकिन जो भगवान जी के चरणों में मन किसी का लगा हुआ हो तो वो भगवान के विरह को सह नहीं सकता है। और श्री राधा रानी तो महाभाव स्वरूपा हैं, वो श्री कृष्ण के बिना कैसे आनंद से रह सकती हैं। उद्धव जी जिस समय श्री राधा रानी जी के पास पहुंचे उस समय वे मूर्छित थी। उद्धव ने जाकर देखा तो वो गदगद हुए हैं, भक्ति से उनका सिर झुक गया है, सारे शरीर में रोमांच हो आया है। क्यों ना हो, श्री राधा रानी महाभाव स्वरूपा हैं, उनके दर्शन कोई भी करेगा तो उसके अंदर रोमांच अपने आप आ ही जाएगा, सारे शरीर में रोमांच होगा ही होगा। वे श्रद्धा से आज श्री राधा रानी जी की स्तुति करने लगे हैं। उद्धव जी कहने लगे हैं कि हे देवी, मैं तुम्हारे चरण कमलों की वंदना करता हूँ। तुम्हारी कीर्ति से ही सारा विश्व भरा हुआ है। तुम भगवान श्री कृष्ण की नित्य प्रिया आह्लादनी शक्ति हो। वे जब जहाँ जिस रूप में रहते हैं तब तहाँ वैसा ही रूप धारण करके तुम भी उनके साथ रहती हो। जब वे महाविष्णु हैं तब तुम महालक्ष्मी हो। जब वे सदाशिव हैं तब तुम आधा शक्ति हो। जब वे ब्रह्मा हैं तब तुम सरस्वती हो। जब वे राम हैं तब तुम सीता हो। और तो क्या कहूँ हे माता, तुम उनसे अभिन्न हो। जैसे गंध और पृथ्वी, जल और रस, रूप और तेज, स्पर्श और वायु, शब्द और आकाश अलग अलग नहीं हैं, एक ही हैं। वैसे ही श्री कृष्ण तुमसे पृथक नहीं हैं। ज्ञान और विद्या, ब्रह्म और चेतनता, भगवान और उनकी लीला जैसे एक हैं, वैसे ही तुम भी श्री कृष्ण से एक हो। वे गोलोकेश्वर हैं, तुम गोलोकेश्वरी हो। हे देवी, यह मूर्छा त्यागो, होश में आओ, मुझे दर्शन देकर मेरा कल्याण करो। मैं आपको बारंबार दंडवत प्रणाम करता हूँ। उद्धव की प्रार्थना सुनकर श्री कृष्ण श्री कृष्ण कहती हुई राधा रानी आज होश में आई हैं। उन्होंने आंखें खोलकर धीरे से पूछा है कि श्री कृष्ण के समान शरीर और वेशभूषा वाले तुम कौन हो, तुम कहाँ से आए हो? क्या श्री कृष्ण ने तुम्हें भेजा है? अवश्य उन्होंने ही भेजा है। अच्छा बताओ, वे कहाँ कब आएंगे? मैं उन्हें कब देखूंगी? क्या उनके कमल से कोमल शरीर में मैं फिर से चंदन लगा सकूंगी? उद्धव ने अपना नाम धाम बताकर आने का कारण बताया है। श्री राधिका जी कहने लगी हैं कि हे उद्धव, वही यमुना है, वही शीतल मंद सुगंध वायु है, वही वृंदावन है और वही कोयलों की कुहक है, वही चंदन चर्चित शैया है और वही साज सामग्री है। परंतु मेरे प्राणनाथ कहाँ हैं? इस दासी से कौन सा अपराध बना है? अवश्य ही मुझसे कोई अपराध हुआ होगा। हाँ कृष्ण, हाँ रमानाथ, प्राण वल्लभ, तुम कहाँ हो? आज इतना कहकर श्री राधा रानी जी पुनः मूर्छित हुई हैं। उद्धव ने उन्हें होश में लाने की चेष्टा की है। सखियों ने बहुत से उपचार किए पर राधा को चेतना नहीं आई है। उद्धव जी कहने लगे हैं कि हे माता, मैं तुम्हें बड़ा ही शुभ संवाद सुना रहा हूँ। अब तुम्हारे विरह का अंत हो गया। श्री कृष्ण जल्द ही तुम्हारे समीप आएंगे, तुम शीघ्र ही उनके दर्शन कर पाओगी। वे तुम्हें प्रसन्न करने के लिए नाना प्रकार की लीलाएं करेंगे। श्री कृष्ण आएंगे, यह सुनकर राधा जी उठ बैठी हैं। क्या वे सचमुच आएंगे? हाँ, अवश्य आएंगे। राधा रानी ने उद्धव जी का बड़ा ही सत्कार किया है। अनेकों प्रकार के दान देकर उद्धव को भोजन पान करवाकर उन्हें वर दिया है कि तुम्हें सब सिद्धियां मिल जाएं, तुम भगवान के दास बने रहो और तुम्हें उनकी पराभक्ति प्राप्त हो। हे उद्धव, तुम उनके पार्षद और श्रेष्ठ पार्षद हो। इसके पश्चात श्री राधा रानी, उद्धव जी और सब गोपियों में वार्तालाप हुआ है। जब उद्धव जी विदा होने के लिए श्री राधा रानी से अनुमति लेने के लिए आए, तब श्री राधा रानी जी ने कहा है कि हे उद्धव, हम अबला हैं, हमारे हृदय का हाल कौन जान सकता है। मुझे भूलना मत, मैं श्याम सुंदर के विरह में कातर हो रही हूँ। मेरे लिए घर और वन में अब कोई भेद नहीं रह गया है। पशु और मनुष्य एक से जान पड़ते हैं। जागृत, स्वप्न और सुषुप्ति में कोई अंतर नजर नहीं आता है। चंद्रमा सूर्य का उदय, रात और दिन का होना, आना जाना मुझे मालूम नहीं है। मुझे अपनी ही सुधि नहीं रहती है। श्री कृष्ण के आने की बात उनकी लीला सुनकर गाकर कुछ क्षणों के लिए सचेतन हो जाती हूँ। मुझे चारों ओर कृष्ण ही कृष्ण दिखते हैं। मैं निरंतर मुरली ध्वनि ही सुनती हूँ। मुझे किसी का भय नहीं है, किसी की लज्जा नहीं है, कुल की परवाह नहीं है। मैं उन्हीं को जानती हूँ, उन्हीं को भजती हूँ। ब्रह्मा, शिव और विष्णु जिनकी चरण धूलि पाने के लिए सदा उत्सुक रहते हैं, उन्हें पाकर मैं उनसे बिछुड़ गई। मेरा कितना दुर्भाग्य है, कोई मेरा हृदय चीर कर देख ले, उनके अतिरिक्त इसमें और कुछ नहीं है। हे उद्धव, क्या अब उनके साथ क्रीड़ा करने का प्रेम सौभाग्य मुझे नहीं प्राप्त होगा? क्या अब वृंदावन के कुंजों में अपने हाथों से मालती, माधवी, चंपा और गुलाब के फूलों की माला गूंथ कर उन्हें मैं नहीं पहनाऊंगी? अब मैं वसंत ऋतु की मधुर रजनियां जिनमें राधा और माधव विहरते थे, क्या वे पुनः नहीं आएंगी? राधा रानी इतना कहकर पुनः मूर्छित हुई हैं। सखियों के और उद्धव जी के जगाने पर राधा रानी पुनः होश में आई हैं और कहने लगी हैं कि हे उद्धव, इस शोक सागर से मुझे बचाओ। मुझे समझाने बुझाने से कोई लाभ नहीं होगा। उनकी बातें याद करके मेरा मन चंचल हो रहा है। विरहनी की वेदना कोई विरहिणी ही जान सकती है। सीता जी को कुछ कुछ इसका अनुभव हुआ था। मैं किससे कहूँ, मेरी मानसिक पीड़ा का किसे विश्वास होगा। मेरी जैसी अभागिनी, मेरे जैसी दुखिनी स्त्री न हुई और न होने की संभावना है। मैं कल्प वृक्ष को पाकर भी ठगी गई। देव ने मुझे ठग लिया। उन्हें देखकर मेरा जीवन सफल हो गया था। मेरा हृदय और मेरी आंखें स्निग्ध हो गई थी। उनके नाम की मधुर ध्वनि सुनकर मेरे प्राण पुलकित हो उठते हैं। उनकी यादों में मेरा मन सदा लगा रहता है। लेकिन ठाकुर जी जब तक सामने नहीं आएंगे, इस मन को शांति कहाँ से मिलेगी, मन को आनंद कहाँ से मिलेगा। हे उद्धव, मैं उनकी छत्र छाया में रही हूँ, उनको कभी भूल नहीं सकती हूँ।
ऐसी कोई वस्तु नहीं, ऐसा कोई ज्ञान नहीं, ऐसा कोई शास्त्र नहीं, ऐसा कोई संत नहीं तथा ऐसा कोई देवता नहीं जिससे मैं श्री कृष्ण को भूल सकूं। स्थिति की गति संभव है, परंतु जहां बिना मार्ग के ही चलना है उसे गति कैसे कह सकते हैं। यह शून्य की सेज है। राधिका जी आज रोने लगी हैं, उद्धव रोने लगे हैं, गोपियां रोने लगी हैं, वहां के पशु पक्षी, वृक्ष लताएं और जड़ चेतन सब के सब रोने लगे हैं। करुणा का, प्रेम का अनंत समुद्र उमड़ पड़ा है। उद्धव जी काफी समय तक ब्रज में रहे थे। वे राधा रानी से अनेकों प्रश्न करते और प्रेम का रहस्य ज्ञान प्राप्त करते। ग्वालों के साथ वनों में घूमते, नंद यशोदा के साथ श्री कृष्ण लीला का कीर्तन और श्रवण करते, गौओं के साथ खेलते, वृक्षों का आलिंगन करते, लताओं को देखते ही रह जाते। उनका रोम रोम प्रेममय हो गया था। उद्धव जी ग्वाले बन गए हैं, ज्ञान देने आए थे ब्रज भूमि में, लेकिन प्रेम की शिक्षा लेकर जा रहे हैं, प्रेम भाव लेकर जा रहे हैं। उद्धव जी मन में सोचने लगे हैं कि केवल गोपियों का जन्म ही सार्थक है, यही वास्तव में श्री कृष्ण की अपनी हो सकी हैं। ब्राह्मण होने से क्या हुआ जब श्री कृष्ण से प्रेम नहीं है। बड़े बड़े ऋषि मुनि जिसकी लालसा करते रहते हैं, वह इन गोपियों को प्राप्त हो गया है। श्री कृष्ण के चरणों में इनका अनंत प्रेम है। देव पत्नियों को, इंदिरा लक्ष्मी को जो प्रसाद प्राप्त नहीं हुआ वह इन गोपियों को प्राप्त हुआ है। ये श्री कृष्ण के शरीर का स्पर्श प्राप्त करके कृतार्थ हो गई हैं। मैं अब वृंदावन में ही रहूं, मनुष्य ना सही, पशु पक्षी ही सही, वृक्ष ही सही, और नहीं तो एक तिनका ही सही, इनके चरणों की धूली तो मुझे प्राप्त होती रहेगी। श्रुतियां जिनके चरण चिन्हों को खोजने में लगी हैं, वे गोपियां उन्हें पाकर उनसे एक होकर उनके प्रेम में तन्मय हो गई हैं। उद्धव जी दो दिन के लिए ब्रज भूमि में आए थे, लेकिन महीनों बीत गए हैं। वो समय भी आ गया जब उद्धव जी वापिस मथुरा जा रहे थे। श्री राधा रानी जी के पास आए हैं। राधा रानी ने उनके सिर पर हाथ रखकर आशीर्वाद दिया है कि हे उद्धव, तुम्हारा मार्ग मंगलमय हो, तुम्हारा सर्वदा कल्याण हो, भगवान से तुम्हें परम ज्ञान प्राप्त हो और तुम सर्वदा भगवान के परम प्रेम पात्र बने रहो। श्री राधा रानी जी ने आगे कहा है कि हे उद्धव, सर्वश्रेष्ठ वस्तु श्री कृष्ण का प्रेम है, सर्वश्रेष्ठ कर्म उन्हें प्रसन्न करने वाला कर्म है, सर्वश्रेष्ठ जीवन उन्हें समर्पित जीवन है। उसी व्रत ज्ञान और तपस्या की सफलता है जो उनके उद्देश्य से है। हे उद्धव, वही परात्पर परिपूर्णतम ब्रह्म हैं। श्री कृष्ण ही परम सत्य हैं, ज्योति स्वरूप हैं। तुम उन्हीं परमानंद स्वरूप नंद नंदन की सेवा करो। सारे उपदेशों की सफलता इसी में है। आज राधा रानी जी से ऐसा परम सुंदर आशीर्वाद प्राप्त करके उद्धव जी को ऐसा अनुभव हुआ है कि मानो मैंने संपूर्ण ज्ञान प्राप्त कर लिया है। वे अपना वस्त्र गले में बांधकर राधा रानी के चरणों से लिपट गए हैं। शरीर पुलकित है, आंखों में आंसू हैं और राधा के वियोग से कातर होकर जोर जोर से रोना, बस उद्धव की यही दशा थी। वे वहां से जाना ही नहीं चाहते थे। गोपियों ने बहुत समझाया है। राधा रानी ने श्री कृष्ण जी के लिए बांसुरी और बहुत से सुंदर उपहार दिए हैं और कहा है कि हे उद्धव, जाकर तुम यही प्रयत्न करना कि श्री कृष्ण यहाँ आए, मैं उन्हें देख सकूं। आज श्री राधा रानी जी की अनुमति प्राप्त करके उद्धव जी वहां से वापस मथुरा जाने के लिए चल पड़े हैं। तो यहीं पर आज की इस कथा का विश्राम होता है। वैसे उद्धव और गोपियों का संवाद काफ़ी ज़्यादा विस्तृत है, काफ़ी ज़्यादा बड़ी कथा है, लेकिन आपको संक्षेप में बड़ी सुंदर ये मनोहर कथा सुनाई गई है। इस कथा को सुनने मात्र से श्री राधा कृष्ण भगवान जी की भक्ति प्राप्त होती है, संसार से मन हट जाता है, ठाकुर जी के चरणों में मन लग जाता है। जो श्री राधा रानी सरकार की किशोरी जी की भक्ति करना चाहते हैं, उन्हें ऐसी कथाओं से बहुत ज़्यादा आनंद प्राप्त होता है। तो आज की इस कथा को आपने सुना, आप सबका हार्दिक धन्यवाद। ग्यारह सितंबर दो हज़ार चौबीस दिन बुधवार तक प्रतिदिन श्री राधा रानी जी की सुंदर लीलाओं की कथाएं प्रतिदिन आप हमारे चैनल पर जरूर सुनें। श्री राधा अष्टमी व्रत से संबंधित कथाएं भी हमारे चैनल पर साथ-साथ आती रहेंगी। तो आप सबका फिर से धन्यवाद। श्री राधा रानी सरकार की, भगवान श्री कृष्ण जी की, सब गोपियों की, उद्धव जी महाराज की, श्री राधा अष्टमी व्रत महोत्सव की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे। इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री राधा अष्टमी व्रत महोत्सव की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।